ये जी मछली की, पूरा मछली का पीस आया है। और इसकी कितने की प्लेट रहती है? अच्छा जी, पूरी मगज से भर दिया इन्होंने। ये है जी इनकी लाल बोटी के सीन, एक एक रेशा पकड़ के आप अलग कर सकते हैं। ये क्या है?
गोला मछली होती है।
अच्छा अच्छा, ये भी गोला मछली है। अट्ठारह सौ रुपये की muhammadi nihari, भाई कोई खुदा खौफी होती है। आप जब ये वीडियो देख रहे होंगे तो रमज़ान आ चुका होगा। मेरी तरफ से आप सबको रमज़ान मुबारक। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं AbdurRehman Sanghera. ये है रमज़ान सीरीज़ की एपिसोड वन और इसमें हम आपको बताएंगे कि लाहौर की ऐसी कौन सी पांच लोकेशंस हैं जहां से बेहतरीन किस्म की निहारी मिलती है। एंड में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि मुझे कौन सी सबसे अच्छी लगी और कौन सी सबसे सस्ती तरीन थी। इससे पहले कि मैं वीडियो स्टार्ट करूँ, आपसे मेहरबानी है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अब तो इतना रेगुलर कॉन्टेंट आ रहा है भाई, थोड़ी सी हिम्मत करो, थोड़ी सी मैं हिम्मत कर रहा हूँ, थोड़ी सी हिम्मत आप करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और गपशप लगानी है तो Instagram पे आ जाओ, जल्दी से Instagram पे फॉलो कर लो, वहाँ पे भाई देता है चौबीस घंटे की सर्विस। हम आ चुके हैं हमारी पहली लोकेशन पे जो कि है waris nihari. और यहाँ पे आप चेक करें फुल रश लगा हुआ है। ये है जी waris nihari और ये मौजूद है अनारकली बाज़ार में। अगर आपको पता है ना नासिर बोंग पाए का, वहाँ बैठता है नासिर बोंग पाए वाला, और उससे थोड़ा सा आगे लेफ़्ट साइड पे आपको मिलेगी, ये है जी waris nihari. Waris nihari के यहाँ पे आपको दो सेटअप देखने को मिलेंगे, एक है इनका मेन सेटअप और एक है फ्राई वाला सेटअप। अब जो मेन सेटअप है ना वो ढेर सारे पतीलों पे मुश्तमिल है, जिसमें लाल बोटी है, मगज़ है, नली है, निहारी है। अब जिस तरह इन्होंने पतीले भर भर के मगज़ और नली रखी हुई है ना, वो आपकी रूह को तड़पाने के लिए काफ़ी है। बाकी फुल रश लगा हुआ है, अन्नी मची हुई है। आपके यहाँ पे सिर्फ पाँच मिनट खड़े होने की देर है, आपको एक शोर सुनाई देगा कि भाई एक सिंगल कर दें, एक स्पेशल कर दें, नली वाली कर दो, मगज़ वाली कर दो।
और इस पे मसाला डालेंगे, इसमें टेस्ट और आएगा इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह के हुक्म से।
तो ये चेक करें, यहाँ पे हमारे धड़ाधड़ ऑर्डर लग रहे हैं। सबसे पहले ये चेक करें, ये आ गया जी लाल बोटी, सुबहान अल्लाह, और ये आ गई निहारी, आए हाय माशाल्लाह माशाल्लाह। ये आ गई तरी, क्या बात। तो यहाँ पे इनका ये ह्यूज किस्म का सेटअप है जिसमें ये एक बड़ा पतीला है जो कि निहारी से भरा हुआ है, इधर एक पतीला है जो कि लाल बोटी से भरा हुआ है, ये है जी तरी वाला पतीला, और इधर मगज़ है। और अगर आप इधर देखें ना, यहाँ पे है जी नलियाँ, एक और हाफ तक लगने लगी है। बाउल भर भर के जा रहे हैं, ऑर्डर लग रहे हैं, पैक हो रहे हैं कॉन्टीन्यूसली। मैं एक सेकंड ऐसा नहीं देख रहा जिसमें ये फारिग बैठ रहे हैं। और ये इस तरह जी फ्राई, अगर आपने फ्राई करवानी होती है तो ये इन्होंने तड़का तैयार करके रखा हुआ है, देसी घी में होता है।
जी जी देसी घी में। दो आप पैक करना रोटी।
फ्राई वाले सेटअप का कोई मुकाबला नहीं है। जो निहारियाँ पीछे से लग के आ रही होती हैं वो यहाँ गर्म भी हो रही होती हैं, प्लस उन पे तड़का भी लगाया जा रहा होता है। बाकी बल्क में जा रही हैं, यानी पाँच निहारियाँ, दस निहारियाँ। और जब मैं ये सीन्स रिकॉर्ड कर रहा था ना, यहाँ मेरी बस होगी, मैं क्या sanghera साहब और इंतज़ार नहीं होता, हुन चलो जाओ अपनी प्लेट लेके आओ। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप?
वालेकुम सलाम। ठीक ठाक।
कितना टाइम हो गया आपको इधर?
हमें हो गए पचास साल यहाँ पे।
माशाल्लाह। और मुझे बता दें रमज़ान की अपनी क्या टाइमिंग होगी?
रमज़ान की हमारी टाइमिंग होगी असर से लेके फजर तक।
असर से लेकर फजर तक, यानी सहरी अफ्तारी दोनों।
हाँ जी हाँ जी।
अच्छा, एक आप लगा दें Maghaz Nihari fry half plate. ये हमारी गर्मा गर्म प्लेट तैयार होने लगी है, चेक करें। सबसे पहले आ गई है जी लाल बोटी, और हमने लगवाई है जी अपनी Maghaz Nihari फ्राई।
सलाद देना फुल दा।
ये जी मगज़ आ गया, अब आ गया मगज़, ये देख सुबहान अल्लाह। अब आएगी निहारी, ओहो फ्राई करनी है,
नहीं यार ये बोन मैरो नली।
नली आ गई।
दो आप।
ये है जी हमारी निहारी की प्लेट जो कि हमने मगज़ वाली करवाई थी, बट इन्होंने प्यार में थोड़ी सी नली भी डाल दी है। अब इस पर लगने लगा है जी तड़का, और ये ग्यारह सौ रुपये की। ओए होए होए होए, सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। ये जी शीर माल भी इधर गर्म हो रहा है, तो अगर आपने शीर माल के साथ खानी है, अभी हम खाएंगे खमीरी रोटी के साथ। ये हमारी आ चुकी निहारी। ये है जी हमारी निहारी की प्लेट जो कि हमें पड़ी है ग्यारह सौ रुपये की। और इसका रूल नंबर वन ये है कि आपने लीमू लेना है ऐसे, और उसको ऐसे बड़े प्यार से, सुबहान अल्लाह। इसके बगैर भाईजान अगर आप ये लीमू नहीं छिड़क रहे तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है, रहने दो ऐसे करके।
Nihari try करने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो आपने एंड तक देखनी है, क्योंकि जितने भी पॉइंट्स हम कवर करेंगे उनकी रमज़ान टाइमिंग्स आपको लाजमी अपडेट करेंगे। सो निहारी ट्राई करते हैं जी। सबसे पहले एक लाल बोटी के साथ अपनी बाइट बनाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओहो, ये चेक करें जी भाईजान, तड़के से फुल मतलब भरी हुई है प्लेट, तो ऊपर आपको एक फुल तरी की लेयर, तरी और तड़के की लेयर नज़र आती है। वो जो निहारी है वो कहीं नीचे रह जाती है। अच्छा जी, ये है जी हमारी पहली बाइट जिसमें है लाल बोटी, और लाल बोटी इनकी बहुत बेहतरीन तरीके से गली हुई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओह होए होए, निहारी के साथ जो लाल बोटी का ब्लेंड है ना, जिस तरह वो प्यार से घुली हुई है उसके अंदर, वो बहुत बेहतरीन चीज़ है। साथ हमने लगवाया था जी मगज़। अब एक मगज़ की बाइट बनाएंगे और चेक करेंगे कि मगज़ का इस निहारी के अंदर कैसा टेस्ट आ रहा है। तो जब आप तड़के वाली लगवाते हैं ना, तो आपको एक देसी घी का स्ट्रॉन्ग एसेंस आता है। अब सिर्फ है ये हमारी आ, मगज़ वाली बाइट। भाईजान जैसी लाल बोटी है डिटो वैसा मगज़ है, और मगज़ तो आपको मुंह के अंदर फील ही नहीं होगा। अगर आप सोच रहे हैं कि मगज़ ऐसा है जिसकी रॉनेस रहती है, वो थोड़ा खड़ा खड़ा रहता है, वो चक्कर नहीं है। अब एक अपनी अल्टीमेट बाइट बनाएंगे। ये एक ऐसी बाइट है जो कि आपकी तबीयत फ्रेश कर देगी। असल जो बाइट आपको अंदर तक सुकून देती है ना, वो ये अल्टीमेट बाइट है, जिसमें लाल बोटी भी होती है, मगज़ भी होता है, और तरी और निहारी का एक मिक्सचर होता है। अच्छा, waris nihari पे मैं ये रिकमेंड करूंगा कि अगर आप फ्राई निहारी खा रहे हैं ना, तो एक नीचे से बाइट बनाएं, फिर आपको वो आ, आ, तड़के और निहारी का एक अच्छा ब्लेंड मिलेगा, वरना ऊपर ऊपर एक अच्छी क्वांटिटी होती है जो कि तड़के की होती है। मैंने सोचा इनकी लाल बोटी के कुछ ओपी किस्म के नज़दीक से सीन्स चेक कराएं कि किस तरह वो एक एक रेशा अलग हुआ हुआ है। आए हाँ, तो इसको अभी मैं रेट कर रहा हूँ नाइन या नाइन पॉइंट फाइव रेट करूँगा टेस्ट के लिहाज से। मुझे इस निहारी ने सेटिस्फाई किया है। अब चलते हैं हमारी अगली लोकेशन पे और तभी इसको कंपेयर करेंगे जब दूसरी कोई निहारी ट्राई करेंगे।
आपको यहाँ देख के फुली I was surprised कि आप यहाँ पे आए हैं और मेरे आपसे मुलाकात हो गई है।
अच्छा, आगे बढ़ने से पहले मैंने सोचा क्यों ना आपको निहारी की थोड़ी सी हिस्ट्री बताई जाए। निहारी निकला एक अरेबिक वर्ड निहार से, जिसका मतलब होता है सुबह के, यानी सुबह को खाई जाने वाली चीज़। और इसकी पीढ़ियाँ मिलती हैं दिल्ली से, मुग़लों से जाके, यानी ये एक ऐसा नाश्ता था, शाही नाश्ता था, जो कि हमेशा फजर के बाद ये मुग़ल और जितने भी नवाब होते थे ना, वो खाते होते थे। और एक और सीन ये है कि मैं इंस्टा पे हर महीने एक गिव अवे या मीटअप या फिर फूड वॉक करने वाला हूँ, और वो सिर्फ उनको मिलेगी जो कि मेरे टॉप तीन से चार फॉलोअर्स होंगे, जो कि हर वीडियो को फॉलो कर रहे होंगे Facebook की और यूट्यूब की। अच्छा, ये है जी waris nihari वाली गली, और ये राइट पे आपको waris nihari नज़र आ रहा होगा। इस गली से जैसे ही आप निकलेंगे ना, तो जो अगली गली आती है ना, ये आपको ले जाएगी malik nihari पे, और ये वो अनारकली की मेन बाज़ार पे भी निकल रही है। तो आप ट्राई करेंगे जी अपनी malik nihari.
अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं?
वालेकुम अस्सलाम जनाब, खैरियत से ठीक ठाक? अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। आप सुनाइए, खैरियत से सर?
अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त माशाल्लाह।
जी जी जी।
कितना टाइम हो गया अपने सेटअप को?
हमें तकरीबन सर तीस साल हो गए।
मुझे ज़रा बता दें रमज़ान की अपनी क्या टाइमिंग्स होंगी?
रमज़ान में इंशाअल्लाह ताला असर से लेके सहरी तक ओपन होता है हमारा होटल।
ये है जी हमारा लाल बोटी का पीस, सुबहान अल्लाह, वाह यार। अच्छा यहाँ पे है जी इनका ये सेटअप है जिसमें ये इधर है एक पतीला जो कि जिसमें तरी भी है और इसमें लाल बोटियाँ भी इसी में है। अच्छा जी, ये उसमें भी है, इसमें भी है।
इसमें मछली की बोटी है, इसमें लाल है। ये मछली है, ये लाल है।
अच्छा ये लाल है, इधर है जी ये मछली, इसमें मिलेगी आपको मछली की, और वो जो परले वाला पतीला है उसमें आपको मिलेगी लाल बोटी, और इसमें है निहारी। तो इधर आपको जो मगज़ मिलेगा वो बकरे का मिलेगा, बीफ का नहीं होता। चले डालें जी। तो ये आ गई जी निहारी, सुबहान अल्लाह।
एक शीर मार और दे दे बेटा भाई को लेता एक सौ चालीस
तो इनकी मुझे ये स्पेशल बात लगी है कि वैसे निहारी में अगर आपको मिले तो मगज़ भी बीफ का ही मिलता है।
बेटा इसी में रख दो।
अब आ रही है जी हमारी लाल बोटी, सुबहान अल्लाह, क्या बात है। ये जी हमारी हाफ प्लेट, ये कितने की है?
एक हजार
ये जी एक हज़ार रुपये की है हाफ प्लेट। और अब इस पर लगाया जाएगा तड़का।
तड़का देसी घी का।
ओके, ओए होए होए होए। तो इनके तड़के में प्याज और देसी घी दोनों का मिक्सचर होता है। तो हल्के से ब्राउन प्याज करके डालते हैं। ये आ गया जी, हाय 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 हाय, सुबहान अल्लाह। तो देखने में तो इनकी निहारी भी बहुत मज़े की लग रही है। ये जी हमारी गर्मा गर्म निहारी की ज़बरदस्त किस्म की प्लेट आ चुकी है। और अगेन आपने रूल नंबर वन फॉलो करना है, वो क्या है जी, नींबू ऐसे पकड़ना है और ये ऐसे पूरे पे आपने यूँ करना डाल लेना है और दूसरा भी पकड़ना है। अच्छा जी, इनकी जो निहारी है मुझे हज़ार रुपए की मिली है, तकरीबन ये सौ रुपये सस्ता है और इसकी क्वांटिटी मुझे ज़्यादा लग रही है। इनका जो प्लस पॉइंट मुझे लगा कि ये देते हैं सिर्फ मटन का मगज़, बीफ का मगज़ नहीं होता। बाकी निहारी का वही सीन है कि नीचे निहारी की एक तह है और ऊपर है जी इनके जो यानी तड़के की एक तह। अब ट्राई करते हैं, तह मैंने तह कह दिया। अच्छा जी, तो ऊपर आपको ना मगज़ मिलेगा, तो पहले एक मगज़ के साथ ही बाइट बनाते हैं। जो हमारी इस प्लेट को चार चांद लगा रहा है ना, वो है मगज़। तो ये है जी हमारी पहली बाइट जो कि सिर्फ हमने मगज़ की बनाई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओए होए, तो भाई मगज़ तो सॉलिड है, फुल गर्मा गर्म निहारी, मटन का मगज़ है। तो वो मैंने खाने से पहले ही बता दिया था कि मुझे इनका प्लस पॉइंट लगा है और उसका टेस्ट भी निहारी के साथ बहुत सॉलिड है। तो अब ट्राई करेंगे जी इनकी लाल बूटी। भाई निहारी इनकी भी पीछे नहीं है किसी लिहाज से।
ये जी इनकी निहारी में ना आपको थोड़े से स्पाइसेस ज़्यादा मिलेंगे, तो अगर आप स्पाइसी निहारी करना चाहते हैं तो आ सकते हैं malik nihari पे। अब बनाएंगे हमारी एक अल्टीमेट सी बाइट जिसमें मगज़ भी होगा, लाल बोटी भी होगी और साथ ही साथ होगी निहारी। तो मेन जो फ़र्क है वो यही है कि थोड़ी सी ज़्यादा स्पाइसी है, आपको स्पाइसेस फील होते हैं। अभी मैंने दो से तीन बाइट्स ली हैं तो मुझे स्पाइसेस फील हो रहे हैं। आहा, ये है जी हमारी अल्टीमेट किस्म की बाइट जिसका मुकद्दर है मेरा मुंह। तो इनकी निहारी को मैं रेट करने वाला हूँ एट आउट ऑफ टेन। तो अभी तक की कहानी का लुबे लुबाब ये है कि जो दोनों निहारियों में मेजर फ़र्क मुझे फील हुआ वो है लाल बोटी का। वारिस की जो लाल बोटी है ना उसका कोई मुकाबला नहीं है। दोनों की निहारी अच्छी है, आप ट्राई कर सकते हैं, बट लाल बोटी का मुकाबला नहीं है। हाँ, मलिक को जो थोड़ा सा एडवांटेज है वो है मगज़ वाली साइड पे, क्योंकि ये मटन का मगज़ होता है, लेकिन वो शायद मुझे लगता है आपको वारिस पे भी मिल जाएगा। तो अभी हम जा रहे हैं haji nihari पे और मुझे नहीं पता वैसे ये है किधर, गूगल करते हैं और पहुँचते हैं अपनी लोकेशन पर। अर्ज़ किया है कि चैनल को सब्सक्राइब करना है ज़रूरी, उसके बगैर है ज़िंदगी अधूरी, मुझे कर लेने दो वीडियो पूरी। अभी मैं मौजूद हूँ लोहारी गेट के अंदर और यहाँ पे भाईजान फुल गहमा गहमी चल रही है। तो हम जा रहे हैं, मुझे ये पता लगा कि अगर आप यहाँ से सीधा जाएँ ना तो आपको मिल जाएगी haji nihari, जो कि अभी हमारी मंजिल मकसूद है। haji nihari की बहुत ही सिंपल लोकेशन है। ये जो गली है ना ये आ रही है लोहारी गेट से, आपने सीधा आ जाना है। यहाँ पर एक ये गली जा रही है और एक ये गली जा रही है, आपने जाना है इसके अंदर। थोड़ा सा आप चलेंगे, तकरीबन सौ मीटर से भी कम चलेंगे ना, तो आपकी राइट साइड पे आपको मिलेगी haji nihari. जैसे ही आप आगे आएंगे तो यहाँ राइट साइड पे आपको मिलेगी हाजी साहब निहारी वाले अंदरून लोहारी गेट। यहाँ आके मुझे पता लगा कि इनकी जेल रोड पे भी एक ब्रांच है और ये दो ब्रांचेज हैं टोटल। और ये है जी लाहौर की सबसे पुरानी निहारी, जहाँ पे फुल नाश्ते का सीन चल रहा है। इस तरफ निहारी वाला सेटअप है और इस तरफ है इनका ये तंदूर वाला सेटअप, जहाँ पे ये नान, खमीरी रोटियाँ, सादा रोटियाँ लगा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप?
वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह का शुक्र, आप ठीक हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह। कितना पुराना सेटअप है अपना?
ये हमारा ये वाली ब्रांच तो नाइनटीन फोर्टी सेवन से है, नहीं पाकिस्तान की भी कह सकते हैं, क्योंकि जब पाकिस्तान बना था उसके बाद ही लोग यहाँ पे नाइनटीन फोर्टी सेवन के अंदर ही आए थे।
आप? अच्छा अच्छा, हाँ हाँ,
भी यहाँ से आधे हमारे हमारी कराची में भी हमारे ताया की दुकान है निहारी की, वो भी वहाँ उसी टाइम से वहाँ पे है।
अच्छा अच्छा, किस नाम से है वो?
वो अदरीस निहारी के नाम से दुकान है उनकी।
माशाल्लाह।
हमारी यहाँ पे रमज़ान की टाइमिंग्स हैं असर से लेके सहरी तक। निहारी वाली रोटी असल में आम खमीरी रोटी से हमारी डिफरेंट रोटी होती है, क्योंकि हमारा एक स्पेसिफिक ज़रा एक वो होता है सीक्रेट इंग्रेडिएंट जो कहते हैं, उसके ज़रा लिहाज से हमारी निहारी रोटी तैयार होती है, जो निहारी के साथ खाई जाती है। उस भारी भी होती है थोड़ी रोटी ना वो।
अच्छा, और रमज़ान के अलावा क्या टाइमिंग्स रहती हैं?
यहाँ पे इस ब्रांच के अंदर हमारी सुबह फजर के टाइम दुकान खुलती है और तीन बजे तक की टाइमिंग है।
ठीक है,
उसके बाद जेल रोड वाली ब्रांच हमारी सुबह आठ बजे खुलती है और रात बारह बजे तक की वहाँ पे सर्विंग होती
Haji Nihari का प्लस पॉइंट ये है कि यहाँ पे आपको सस्ते में Maghaz Nihari, नली निहारी और beef nihari मिलेगी। प्लस इनके सीन्स उठ जाते हैं जब वो एकदम देग में से बड़े बड़े मछली के पीस निकालना शुरू करते हैं। ये है जी इनका मेन तसला जिसमें निहारी है और इसी में ही आपको लाल बोटी मिलेगी, इन्होंने कोई अलग से नहीं रखी हुई। सुबहान अल्लाह, ये देखें जी, ये है जी मछली की, पूरा मछली का पीस आया है।
है। ये मछली की
और इसकी कितने की प्लेट रहती है?
ये सत्रह सौ की प्लेट है।
अच्छा जी, सुबहान अल्लाह, ये दो पीस है ना मछली के।
ये सत्रह सौ की बोटी है, ये साथ एक्स्ट्रा बोटी बोन के साथ भी है।
अच्छा अच्छा, सुबहान अल्लाह, क्या बात है। और इसमें कितने किलो होगी ये जो भी अपना मेन है?
ये हमारी मन निहारी बनती है रोज़ तकरीबन।
कि मन, अच्छा मन, ये तकरीबन चालीस किलो होती है।
हाँ जी, ये भी मछली निकली है।
सुबहान अल्लाह, ये एक और मछली आ गई है और यहाँ से बहुत ही आला किस्म की खुशबू आ रही है। ये लाल बोटी है?
हाँ जी, ये लाल
ओए होए होए, पीस चेक करें आप इसका।
ये भी इसके साथ गोला लगा हुआ है,
ये क्या है?
गोला मछली होती है।
अच्छा अच्छा, ये भी गोला मछली है। सुबहान अल्लाह।
ये
तो इन्होंने यहाँ पे मछलियों की लाइन लगा दी है एक पूरी। अच्छा, ये इनका बाकी सेटअप है जिसमें आपको इस तरफ पहले मगज़ देखने को मिलता है, यहाँ पे है नली और ये है लाल बोटी। अब एक प्लेट तैयार होने लगी है, तो आप यहाँ मछली का पीस भी ले सकते हैं, लाल बोटी भी ले सकते हैं। ये कितने वाली प्लेट है?
ये ढाई सौ की प्लेट है और इसके अंदर हाफ
ये जी ढाई सौ की प्लेट भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी और ढाई सौ में ये मगज़ भी डलेगा। ये ढाई सौ में ही मगज़ है? अच्छा, मगज़ अलहदा है। तो ये कितने की प्लेट होगी टोटल?
ये तकरीबन साढ़े चार सौ।
ये जी साढ़े चार सौ की प्लेट हमारी चली गई है। ये जी एक और मगज़ आ गया है। मगज़ है जी, पतीला भर के आया जी मगज़ का। आप बीफ मटन दोनों होते हैं।
हाँ जी, छोटा मगर भी होता है, बड़ा मगर भी।
ये जी हमारी गर्मा गर्म प्लेट तैयार होने लगी है निहारी की और हमने लगवाया वही अपनी लाल बोटी। ये लाल बोटी आ गई और साथ आएगा मगज़।
हाँ जी, लाल रोटी।
ये जी शोरबा ग्रेवी आ गई और अब आएगा मगज़।
सुभान अल्लाह, ये ओए होए होए होए। लो जी ये चेक करें। नहीं नहीं बस बस रहने दे, मगज मगज से काम चलाएंगे। और हाँ ये आ गई ऊपर तरी, काली मिर्च है, अच्छा गरम मसाला,
ये गरम मसाला है। मामला से आप किसी को वापस नहीं भेजते, जो जितने की निहारी कहता है उसको दे देते हैं।
अच्छा अच्छा सुबहान, अच्छा अच्छा, लेकिन अभी ये पाँच सौ की है, सही है जी, तड़के के साथ। ये जी हमारी, अच्छा तड़के के साथ ये छः सौ की है।
छह सौ की है
इसमें देखें जी आपको अनियंस भी मिलेंगे और ये देसी घी का तड़का होता है, ठीक है जी। ये हमारी निहारी की गर्मा गर्म प्लेट आ चुकी है। ये है छः सौ रुपये की, और छः सौ के लिहाज से मुझे इसकी क्वांटिटी काफ़ी अच्छी लग रही है। मगज़ नज़र आ रहा होगा, हल्की सी तरी की लेयर नज़र आ रही होगी, और उसके नीचे है हमारी मेन ग्रेवी और लाल बोटी, साथ है ये इनकी खमीरी रोटी। इनका कहना है कि ये दूसरों से काफ़ी डिफरेंट होती है, जो जो सादा खमीरी रोटी होती है उससे ये काफ़ी डिफरेंट होती है। और साथ थोड़े से इन्होंने हमें इंतज़ामात दिए हैं, लीमू है, सब्ज़ मिर्च हैं। तो अगेन हम अपना रूल नंबर वन अप्लाई करेंगे। अच्छा लीमू इन्होंने सबसे ज़्यादा दिया है, ये देखें जी रूल नंबर वन। ओए होए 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 होए, सुभान अल्लाह, फुल रस से भरे लीमू है और दो दिए हैं इतने जंबो साइज़ के। निहारी ट्राई करने से पहले मैंने सोचा आपको एक पॉजिटिव बात बता दूं जो यहाँ पे मैंने नोटिस की। ये मैटर नहीं करता आपके पास डेढ़ सौ है, दो सौ है, ढाई सौ है, अगर यहाँ पे आप निहारी लेने आते हैं तो ये आपको खाली हाथ नहीं भेजते, जो मुझे बात इधर की अच्छी लगी। अब निहारी ट्राई करते हैं जी। पहले मगज़ के साथ एक बाइट बनाएंगे अपनी ज़बरदस्त किस्म की। आए हाय हाय, सुबहान अल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जी हमारी बाइट नंबर वन। वाह, इनकी निहारी में भी आपको अच्छे भले स्पाइसेस मिलते हैं, तगड़ी स्पाइसी निहारी है। लेकिन ये जो मैं निहारी खा रहा हूँ, इससे पहले मैंने जो दो निहारियाँ ट्राई की हैं उससे टेस्ट में टोटली डिफरेंट है। उन निहारियों में क्या होता है कि वो जब वो तड़का लगाते हैं या तरी डालते हैं ना, उसकी एक बहुत थिक लेयर होती है और ग्रेवी कहीं नीचे रह जाती है, उसका टेस्ट वो बड़ा मिक्स हो जाता है। लेकिन इसमें इनकी जो तरी की और जो तड़के की लेयर है ना, वो बहुत पतली सी लेयर है, थोड़ी सी होती है, और आपको ओरिजिनल निहारी के वो जो शोरबे का फ्लेवर आता है, टेस्ट आता है। अब लाल बोटी के साथ एक बाइट बनाएंगे और इनकी लाल बोटी बहुत बेहतरीन तरीके से गली हुई है। ये चेक करें, ये देखें प्रॉपर शोरबे के साथ इसका ब्लेंड है, उसमें घुली हुई है अच्छे तरीके से। तो वो अगर आप मीट को देर तक शोरबे के अंदर बनाए ना, तो वो उसमें घुल जाता है, खुर जाता है। <laughs> वो चीज़ है। सुबहान अल्लाह। ये है जी हमारी दूसरी बाइट।
भाई इनका मगज़ और लाल बोटी दोनों शोरबे के साथ प्रॉपर ब्लेंड है, खड़ा खड़ा सा टेस्ट नहीं आता आपको। तो सबसे ज़्यादा जिस चीज़ ने मुझे यहाँ पे इम्प्रेस किया ना कि एक तो इनकी प्राइस कम है, यानी छह सौ के लिहाज से मुझे ये क्वांटिटी काफ़ी इनफ लगी, और दूसरा ये कि इनकी लाल बोटी का कोई मुकाबला नहीं है। अब एक अपनी अल्टीमेट बाइट बनाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्म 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 बेहतरीन। ये जब आप निहारी का बीफ खा रहे होंगे ना तो आपको थोड़ी फीलिंग्स आएंगी कि आप जैसे वो बड़ी ईद पे जो गोश्त खाते हैं ना उस तरह की फीलिंग्स आएंगी। और दूसरा वही जो सबसे अच्छी बात है कि जो तरी है ना, जो तड़का है, वो बाकी निहारी के टेस्ट पे ओवरलैप नहीं करता। अभी हम निकल रहे हैं haji nihari से और हमारी अगली लोकेशन है muhammadi nihari. इनकी निहारी को अगर मैं सिर्फ एक लाइन में डिस्क्राइब करूँ ना कि मीट का लाल बोटी का निचोड़ मिलेगा आपको इनकी ग्रेवी में। बाकी आपने ये वीडियो एंड तक देखनी है क्योंकि इस पूरी वीडियो को हम समअप करेंगे आखिरी दो से तीन मिनट में जब हम सारी निहारियाँ ट्राई कर चुके होंगे। मिलते हैं आपको muhammadi nihari पे। अभी मैं मौजूद हूँ मजंग चुंगी पे और मेरे बिल्कुल हाथ की डायरेक्शन में अपोजिट साइड पे है जी आबिद मार्केट टेम्पल रोड, और ये जो ये वाला रोड है ना ये है जी बहावलपुर रोड मजंग चुंग, और यहाँ पे है muhammadi nihari. ये वो muhammadi nihari है जो असल है और सबसे पुरानी है। आए चलते हैं
ये सर तकरीबन चालीस पैंतालीस साल हो गए। हमारी डिफेंस में है सर एक ब्रांच, फेस फोर्स में है और एक बहरिया टाउन में है सर।
जी।
शाम से पाँच बजे से सुबह सहरी तक होएगा।
muhammadi nihari के अल्ट्रा प्रो मैक्स किस्म के सीन्स हैं, यानी चार से पांच बड़े बड़े देगचे पड़े हुए हैं। किसी में निहारी है, किसी में ग्रेवी है, किसी में लाल बोटी है, किसी में मगज़ है। लेकिन यहाँ के दो ड्रॉबैक्स हैं कि यहाँ पे आपको नली सिर्फ वीकेंड्स में मिलेगी और इनके पास सिर्फ लाल बोटी होती है, वो मछली वगैरह इस तरह का कोई सीन नहीं होता। ज़्यादातर आपको यहाँ पे लाल बोटी ही मिलेगी। लेकिन जिस तरह यहाँ पे बल्क में प्लेटें तैयार हो रही थी, मैंने कहा अब्दुल रहमान उठ जा, मुकाबला बहुत सख्त होने वाला है। ये देखिए जी बीफ आ गया, ये लाल बोटी है। Last but not the least इनकी जो निहारी की ग्रेवी है वो काफ़ी थिक किस्म की है, तो मुझे उम्मीद है कि ये हमें मायूस नहीं करेंगे। प्लस ये जो muhammadi nihari है ये मैं फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहा हूँ। जौहर टाउन में एक ग्रीन बोर्ड वाली निहारी है मोहम्मदी, मैं आज से पहले वो समझता था कि वो असल वाली है और ये कॉपी है, लेकिन इन्होंने बताया कि भाई सबसे पुरानी muhammadi nihari हमारी है। तो आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि मैं सही कह रहा हूँ कि नहीं। सब सब्सक्राइब ताली दो, चलो।
किलो पूरा और कम तैयार है। हाँ, एक किलो पूरा।
ये कितने की प्लेट है?
तेईस।
ये सर तेईस सौ बीस रुपए की है, तेईस सौ बीस रुपए की।
अच्छा, तेईस सौ बीस फुल प्लेट।
तेईस सौ बीस की फुल फुल प्लेट है, फुल प्लेट बीफ की जी।
हाँ,
ये चेक करें, पूरा लाल बोटी का पीस है इसके अंदर। और
और
ये जी चिकन निहारी है, तो यहाँ पे आपको चिकन निहारी भी मिलेगी, beef nihari भी मिलेगी और मटन निहारी, तीनों निहारियाँ मिलेंगी। इसकी क्या प्राइस रहती है? अच्छा जी, ये फुल फुल है ना ये? अच्छा ये हाफ है, हाफ चिकन निहारी ग्यारह सौ रुपये की तड़के के साथ। तो ये जी अब हमारी प्लेट तैयार होने लगी है, सिंगल Maghaz Nihari, ये है चौदह सौ रुपये की और फ्राई वाली है ये। सबसे पहले आ गई जी लाल बोटी, ये जी लाल बोटी आ गई, अब आएगी जी ग्रेवी। सुभान अल्लाह, आए हाय, ये देखिए अब आएगा इसमें मगज़। ओहो, पूरी मगज़ से भर दिया इन्होंने। और यहाँ से ये देसी घी का तड़का है। आए आए, तो ये है जी हमारी चौदह सौ रुपये की निहारी की प्लेट। ये हमारी Maghaz Nihari की प्लेट आ चुकी है जो कि है चौदह सौ रुपये की, अभी तक की सबसे महंगी है। लेकिन आप चेक करें प्लेट इस तरह है कि जैसे इन्होंने उल्टी भरी हो, नीचे ग्रेवी, उसके ऊपर तरी, और सबसे ज़्यादा जो ऊपर आपको प्रोमिनेंट नज़र आ रहा है ना वो है मगज़। मगज़ के नीचे हल्की सी लाल बोटी, हल्की तो नहीं अच्छी वाली क्वांटिटी है बट जिस तरह वो नज़र आ रही है। साथ है जी खमीरी रोटी, चौदह सौ की ज़रूर है, लेकिन इसका जो प्लस पॉइंट यही है कि लाल बोटी की और मगज़ की अच्छी भली इन्होंने क्वांटिटी ऐड की है। ये दो बंदे आराम से खा सकते हैं, मैं आपको गारंटी दूंगा। ये निहारी ट्राई करने से पहले इनका मैं प्लस पॉइंट कहूँ या नेगेटिव पॉइंट कहूँ कि लाल बोटी इतनी ज़्यादा है, मगज़ इतना ज़्यादा है कि ग्रेवी कहीं दब के रह जाती है। तो आपको गारंटी है अगर दो लोग खा रहे हैं ग्रेवी आपको एक्स्ट्रा करवानी पड़ेगी। एक दफ़ा तो आप ले सकते हैं, दूसरी दफ़ा लेंगे तो आपको दो सौ रुपये देने पड़ेंगे। जितनी ज़्यादा क्वांटिटी मगज़ की मगज़ की है और लाल बोटी की है, उसके लिहाज से ग्रेवी की क्वांटिटी मुझे थोड़ी सी कम लगी। तो पहली अपनी बाइट बनाएंगे जी आ, मगज़ के साथ। सुबहान अल्लाह, इधर आपको मगज़ ढूंढना नहीं पड़ता, आप नवाला बनाते हैं, मगज़ भर भर के आता है, भर भर के। ये देखें जी, ये है जी हमारी पहली बाइट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाय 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 हाय, यहाँ पे आपको मगज़ का एक यूनिक टेस्ट मिलेगा। मगज़ उसके अंदर उस तरह ब्लेंड नहीं होता, एक मगज़ का अपना प्रोमिनेंट खड़ा खड़ा सा टेस्ट है, जो मैं पिछली में भी कह रहा था आपको। अब बनाएंगे इनकी लाल बोटी के साथ, और लाल बोटी भाई बहुत सॉलिड है। ये देखें, दिखाता हूँ आपको, वेट करें एक मिनट, ये चेक करें, ये देखें, हाय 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 हाय, ये है जी इनकी लाल बोटी के सीन, एक एक रेशा पकड़ के आप अलग कर सकते हैं। ऐसी लाल बोटी कहाँ से लाओगे? अब बनाएंगे एक लाल बोटी के साथ बाइट, और यही हमारी अल्टीमेट बाइट होगी और यही हमारी लाल बोटी वाली बाइट होगी, क्योंकि इनकी इस मगज़ वाली प्लेट में आप मगज़ को निगलेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि जब भी आप बाइट बनाएंगे मगज़ की इतनी ज़्यादा क्वांटिटी है वो खुद ही नवाले में आ जाएगा। तो ये है जी हमारी बाइट नंबर टू, जो कि हमारी अल्टीमेट बाइट भी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओह हाय हाय, महंगी ज़रूर है लेकिन भाई ग्रेवी एक नंबर, लाल बोटी सॉलिड एक नंबर और मगज़ भी एक नंबर। तो मेरी तरफ से ये आपको हाईली रिकमेंडेड है, बजट का कोई इशू नहीं है, ये आके ट्राई करो। उम्मीद है sanghera साहब को दुआएं दोगे। हाँ जी, तो वीडियो के स्टार्ट में मैंने बोला था कि हम निहारी के पांच पॉइंट्स कवर करेंगे, लेकिन हमने चार कवर किए क्योंकि मुझे पांचवा ऐसा कोई पॉइंट ही नहीं मिला जिसको मैं इनके मुकाबले पे ला के खड़ा कर सकूं। तो आपकी नज़र में अगर और तीन चार पॉइंट्स हैं कमेंट सेक्शन में बताओ, तो फिर हम एक और इसकी एपिसोड टू बना देंगे। अब यह है कि मैंने चार निहारियाँ ट्राई की, चारों बेहतरीन थी, मुझे उनका टेस्ट अच्छा लगा, लेकिन असल कहानी आती है प्राइस पॉइंट पे। तो अगर आप सस्ती और अच्छी निहारी खाना चाहते हो ना, तो अभी पहुंचो haji nihari पे। लेकिन अगर बजट का कोई इशू नहीं है, पैसे रोड़ना चाहते हो, तो पहुंचो muhammadi nihari पे। यार भाईजान ये चेक करो, ये बिल है मेरे पास, और ये चौदह सौ की भी नहीं, मुझे पड़ी है अट्ठारह सौ रुपये की, अट्ठारह सौ रुपये की muhammadi nihari. भाई कोई खुदा खौफी होती है। बाकी जो waris nihari है वो उसकी प्राइस फिर भी थोड़ी रीज़नेबल है, ग्यारह सौ रुपये की आपको मिल जाती है। अब वारिस और मोहम्मदी में मेजर फ़र्क ये है कि अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी वाली निहारी पसंद है, जिस तरह मुझे ज़्यादा ग्रेवी वाली पसंद है, तो आप मोहम्मदी पे पहुँचें। लेकिन अगर आपको तरी वाली निहारी पसंद है, सॉलिड तरी वाली, तो वारिस आपके लिए बेहतरीन रहेगी। बाकी तीनों निहारियों के कुछ ना कुछ प्लस और माइनस हैं, लेकिन ओवरऑल निहारियाँ अच्छी हैं। लेकिन जो इसका माइनस पॉइंट है ना कि भाई अट्ठारह सौ रुपये में आपकी एक दफ़ा जेब खाली हो जाती है। खैर ये हमारी ये वीडियो यहाँ पे इख्तिताम पज़ीर होती है। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दो, भाईजान भरमार आ रही है वीडियोस की। और दुबई सीरीज़ अगर नहीं देखी तो वो भी जाके देखो, Instagram पे मुझे फॉलो कर लो, किसी किसी भी टाइम आप मुझे Instagram पे रीच आउट कर सकते हो। हाँ, और जो मैंने आपको बताया था कि फूड वॉक होने वाली है या गिव अवे कुछ इस तरह का होगा, तो Instagram पे भाईजान पहुंचो, डी एम करो। मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।